आपका फिर स्वागत हैं सोचें सोचना जरूरी के दूसरे पार्ट में अब है गपशप और खुलासा NCP प्रमुः शरत पवार बहुत सक्रिय हैं वे कॉंग्रेस को अपनी धमक दिखाने की तयारी कर रहे हैं 27 मार्च को उन्होंने विपक्षी नेताओं को न्योता दिया है और उनकी पार्टी दावा कर रही है कि विपक्ष की यह बैठक सोनिया गांधी की बुलाई बैठक से ज्यादा बड़ी होगी वे भाजबा के साथ साथ कॉंग्रेस विरोधी नेताओं को भी बुला रहे हैं और उमीद कर रहे हैं वे सब इसमें हिस्सा लेंगे इस लिहाज से सबसे एहम शिव सेना और तेलगु देशम पार्टी है चर्चा है कि पवार की दावत में इन पार्टीों के नेता हिस्सा ले सकते हैं यह भी कहा जा रहा है कि ओडिशा के मुख्यमंत्री नवीन पतनायक और तेलंगाना के मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव इसमें शामिल होंगे या अपना प्रतिनीधी भेजेंगे ममता बेनर जी ने तो पवार का न्योता स्वीकार कर ही लिया है अगर शरत पवार अपने इरादों में काम्याब होते हैं तो यह कॉंग्रेस के लिए बड़ा जटका होगा बहुत संभव है कि उनकी बैठक में विपक्षी पार्टियों के कई मुख्यमंत्री शामिल हों या कम से कम उनके प्रतिनीधी हिस्सा ले त्रणमूल कॉंग्रेस के साथ-साथ, भीजद, टी-ार-एस, शिव सेना, मनसे, आदी के नेता इसमें हिस्सा लेते हैं और बाकी विपक्ष की हर बैठक में शामिल होने वाली 18 पार्टियों के नेता भी शामिल होते हैं तो इससे आगे की बड़ी राजनीतिक तस्वीर उबरेगी NCP सुप्रीमों शरत पवार कॉंग्रेस के साथ शह और मात का खेल खेल रहे हैं वे एक तरफ कॉंग्रेस के साथ बात कर रहे हैं और राहुल गांदी की तारीफ कर रहे हैं और मनसे के साथ भी मोर्चा बना सकते हैं पिछले दिनों उनकी दोनों पार्टियों के नेताओं से बात हुई है शरत पवार को ठाकरे बंधूं के साथ राजनीति करने में कोई दिक्कत नहीं है अगर ऐसा होता है तो महराष्टर में तीन मोर्चे हो जाएंगे एक तरफ भाजपा और रामदास अठावले की पार्टि है तो दूसरी ओर कॉंग्रेस और राजुशेक्टी की और तीसरा मोर्चा एनसीपी शिवसेना और मनसे का बन सकता है हाला कि यह भी संभव है कि शरत पवार ज्यादा सीटों के लिए कॉंग्रेस पर दबाव बनाने के लिए शिवसेना और मनसे का इस्तेमाल कर रहे है एक संभावना यह भी बताई जा रही है कि पवार और कॉंग्रेस के साथ ही मन से का तालमेल हो और अंत में जख मार कर भाजपा और शिव सेना को लड़ना पड़े सुहेल देव भारतिय समाज पार्टी के नेता ओम प्रगाश राजभर ने राज्यसवा चुनाओं में भाजपा का साथ देने का एलान कर दिया है इससे नौवी सीट का मुकबला दिल्चस्प हो गया है उदर उत्तर प्रदेश में इस समय 402 विधायकों की विधान सबा है जिसमें भाजपा और उसकी दो सहयोग्यूग पार्टीों के पास 324 विधायक है राजपा की एक सीट जीतने के लिए 37 वोट की जरूरत है सो भाजपा के पहले 8 उमीदवारों के लिए 296 वोट की जरूरत है उसके बाद भाजपा के पास 28 वोट बचते हैं दूसरी और अपना एक उमीदवार जिताने के बाद सपा के पास 9 वोट बचते हैं बसपा के 19 कॉंग्रेस के साथ और रा लोध के एक विधायक को मिलाकर उनकी संक्या 36 हो जाती है पर मुश्किल यह है कि सपा के नितिन अग्रवार और निशाद पार्टी के विधायक विजय मिश्र भाजपा का समर्थन कर रहे हैं दूसरी मुश्किल यह है कि बसपा के एक विधायक मुकतार अंसारी जेल में है जिनको अभी तक वोट डालने की मनजूरी नहीं मिली है इनके अलावा सपा को शिवपाल यादव के वोट का भी खत्रा है और अगर तीन निर्दलिय विधायक सरकार के साथ गए तो बसपा उम्मीद्वार की जीत नामुम्किन हो जाई दो लोगसभा सीटों के उपचुनाव हारने के बाद भाजपाने इसे प्रतिष्ठा का विशय बनाया है तो दूसरी और सपा और बसपा गठबंदन की मजबूती के लिहाज से भी यह बेहत एहम हो गया है आप देख रहे हैं सोचें सोचना जरूरी अब है खुलासा ताजा सुर्ख्यों में और बहस में जिस बात ने आपको भड़काया है या कन्फ्यूज किया है उसका मतलब क्या है और और चोर क्या इसे समझने के लिए अब देखें आज का खुलासा भारतिय जनदा पार्टी के नेता और केंद्र सरकार के मंत्रे इस बात पर भड़के हैं कि एराक के मुस्ल में 49 भारतिय नागरिकों के मारे जाने के खबर पर भी कॉंग्रस पार्टी राजनीती कर रही है सवाल है किसकी शुरुवात किसने की क्या ये सही नहीं है कि सरकार ने इराक से आई एस रिदय विदारक सुचना पर राजनीती शुरू की मारे गए 49 लोगों के परजन हैरान और दुखी है कि उनको इस भयावा खबर की सुचना टेलिवीजन से मिली सरकार ने उनको सुचित करना जरूरी नहीं समझा जिनके परजन पिछले चार साल से उनके इंतिजार में बैठे थे ये खबर सबसे पहले संसद में देने की क्या जरूरत थी क्या ये कोई संसदी प्रक्रिया से जुड़ा मामला है या कोई नितिगत फैसला है जिसे संसद सतर के दौरान बाहर नहीं कहा जा सकता सरकार को सो मार की शाम ये सूचना मिल गई थी उस समय से लेकर मंगलवार की सुबह 11 बजे तक क्या सरकार की ये जिम्मदारी नहीं बनती थी कि वो मारे गए लोगों के परजनों तक निजी तोर पर ये सूचना पहुँचाएं पर ऐसा करने की बजाए सरकार ने राजी सभा में 11 बजे इसकी जानकारी थी यही से राजनीती शुरू हुई और फिर कॉंग्रिस ने भी समस्ते पर खुब राजनीती की इराक के मुस्ल शहर पर 2014 पर जब इस्लामिक स्टेट के अरतंकवादियों ने कबजा किया तो और उन्हें भारत के 44 लोगों को बंधक बनाया था इन्वे से चूब कर भागे एक बंधक हरजीत मसी ने उसी समय दावा किया था कि आतंक्यों ने बाकी 49 लोगों को मार डाला है पर भारत सरकार ने उसके बयान पर भरुसार नहीं किया अब भी सरकार कहा रही कि हजीत मसीख के बयान की पुष्टी नहीं हो पाई है पर ये भी नहीं बताया जारा कि सामोही कबर खोटकर जो 49 शर्व निकाले गाई हैं उनकी मौत कब हुई थी अगर उनकी मौत 2014 में हुई है तो एक तरह से मसीख की बात की पुष्टी होती है जस तरह की तकनीक से इस सामोही कबर का पता चला है और भारत से भीजे गए DNA का मैच कराया गया है उससे उनकी मौत का बिल्कुल सही समय का भी अंदाजा हो गया होगा एक बड़ा सवाल यह है कि जब उनकी मौत 2014 में हो गई थी और उनकी जीवित होने का कोई ठोस सबुत उसके बात से ही नहीं मिल रहा था कि सरकार के साधार पर उनके परजनों को दिलासा दे रही थी पहला तो यह कि उसने के साधार पर अगवा किये गए भाड़तीयों के परजनों को दिलासा दिया था और दूसरा यह कि उसने सुम्वार की शाम को सूचना मिलने के बाद परजनों को इसके झानकारि क्यों नहीं दी क्यों इस बात पर जोर दिया कि सबसे पहले संसद में इसकी जानकारी दी जाएगी सरकार को इस बारे में विस्तार से देश को सब पुछ बताना होगा सुश्मा स्वराज ने वैसे प्रेस कांफरेंस करके इस बारे में सूचना दी पर जब सरकार को उनके मारे जाने की कोई सूचना नहीं मिल रही थी तो उनके जीवित होने की भी कोई सूचना नहीं मिल रही थी। फिर भी मारे कई कई भारतियों के परजनों ने कहा है कि उनको प्रदेश मंत्राला ने कहा था कि बंधक बनाये गए लोग जीवित हैं। कप को संदे नहीं है सरकार करीब चार साल तक लगी रही मुसुल को इस्लामिक स्टेट के कब्जे से मुक्त कराने के बाद जारत तेजी से और सखन प्रयास हुए उसमें सरकार के मंशाप पर कोई सवाल नहीं उठाया जा रहा पदेश राजमंतरी वीके सिंग ने विस्तार से बताया कि कैसे वो गाउं गाउं जाकर भारत में बंदकों का पता लगाने का प्रयास किया लोगों की जूटी सुचनाओं से सरकार गुमरा हुई पर सरकार ने यह नहीं सूचा कि 40 लोग बंदक बनाए गए हैं और इतने लोगों को इतने समय तक छिपा कर नहीं रखा जा सकता आखिर उसी जगह पर इसी तरह बंधक बनाए गए नर्जों को छुड़ा लिया गया था जबकि बंधक मजदूरों का कोई सुराग नहीं मिल रहा था सो सरकार ने एक तो यहां सामानी समझ से काम नहीं लिया और दूसरे बंधकों की मौत की सूचना मिलने के बाद उसे परजिनों को बताने के बजाए संसद में बताने के जित की यूट्यूब पर नया इंडिया टीवी की इस चेनल पर सब्सक्राइब का बटन दबाएं वहां जो गंटी बनी हुई है उसे दबाएं ताकि नया एपिसोड अपलोड होते ही आपको सूचना मिले